देखिए मेरे कहाँ पर तिल है और देखिए आपके कहाँ पर तिल है। गालों पर, होठों पर, थाई पर, पीठ पर। ये सब कुछ मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि आज आपके शरीर के किसी भी अंग पर मौजूद तिल की बात होगी, बहुत अहम बात होगी। आज आप जानेंगे कौन सा तिल आपके लिए शुभ होगा और कौन सा अशुभ। आज आपको तिल से सुंदर बनाने वाली जानकारी भी दी जाएगी। आज आपको बताया जाएगा कि तिल कैसे आपकी तकदीर बना सकता है। और हाँ, आज कजरी तीज भी है, इसलिए आपको दिखाएंगे टीवी की सुंदर सुहागन अपने पति के लिए कैसे तैयार होती हैं, ताकि आप भी उन्हीं की तरह ब्यूटीफुल लगें। आज गुरुवार है, यानी कि बृहस्पति देव का दिन, इसीलिए आज मैं आपको गुरुवार से जुड़े कुछ उपाय बताती हूँ। आपकी सारी समस्या दूर हो जाएगी। चलिए सबसे पहले आपको जल्दी से आज का पहला महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या काम में सफलता नहीं मिल रही है? ऐसे में आप क्या करें? गुरुवार के दिन नहाते वक्त पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर नहाएं। इसके बाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करें। देखिए आपको कितना आराम मिलता है। समुद्र शास्त्र के मुताबिक आपके शरीर के कुछ हिस्सों पर तिल होना बेहद शुभ माना जाता है। ऐसे व्यक्ति को धन की कमी नहीं होती। अगर आपके पेट पर तिल है तो ये शुभ नहीं माना जाता, लेकिन अगर तिल नाभि के आसपास है तो भाग्य में धन योग होता है। पीठ का तिल भी शुभ माना जाता है। ऐसे व्यक्ति खूब कमाते भी हैं और खर्च भी करते हैं। पैर पर अंगूठे पर तिल होना, पैर के अंगूठे पर तिल होना मतलब कि आपको सुख समृद्धि की कमी नहीं होगी। अगर तर्जनी उंगली पर तिल है तो ऐसे लोग धनवान होते हैं। हालांकि ऐसे लोग अपने दुश्मनों से भी बहुत परेशान रहते हैं। अगर आपके नाक के दाईं ओर तिल है तो आपको कम मेहनत पर भी फाइनेंशियल गेन्स होंगे। जिसकी चिन पर तिल होता है उस व्यक्ति को धन की कमी नहीं होती है। समुद्र शास्त्र में हमारे शरीर पर मौजूद तिल या मस्से को काफी अहमियत दी गई है। तिल आपके भविष्य और आपके स्वभाव के बारे में संकेत देते हैं। जैसे अगर सामने वाले की चिन पर तिल है तो वो शख्स मिलनसार होता है। जिसके दाएं कंधे पर तिल होते हैं वो लोग काफी मजबूत इरादे वाले होते हैं। जिनके होठों पर तिल होते हैं ऐसे लोग काफी इमोशनल होते हैं। जिनके अंगूठे पर तिल होता है ऐसे लोग अपने काम में परफेक्ट होते हैं। जिनकी कमर पर तिल होता है ऐसे लोग हमेशा परेशानियों से घिरे रहते हैं। जिनके दाहिने यानी कि राइट पैर पर तिल होता है वो व्यक्ति बुद्धिमान होने का सूचक होता है। जिसके नाक पर तिल होता है वो झगड़ालू होता है, लेकिन साथ ही में काफी भाग्यशाली भी हैं। अगर आपके माथे पर तिल है तो आपको हर जगह मान सम्मान मिलेगा।
अब मैं आपको एक एक करके स्त्री के अंगों पर मौजूद तिलों के बारे में बताने जा रही हूँ। आप किसी भी स्त्री के तिल देखकर उसके राज जान जाएंगे। जी हाँ, आइए बताना शुरू करती हूँ। जिस फीमेल के गालों पर तिल है, ये तिल बुरी नजर से बचाता है। देखिए, चेहरे पर दाईं तरफ तिल हो तो इसे शुभ माना गया है और बाईं तरफ तिल हो तो इसे इतना ज्यादा शुभ नहीं माना गया है, ये थोड़ी परेशानियां देता है। माथे पर तिल हो तो मिलता है टेंशन, लेकिन अगर फीमेल के माथे के बाईं तरफ का तिल हो तो जीवन में कष्ट और परेशानियां देता है। दाहिने ओर का सुख, खुशी और समृद्धि देने वाला होता है। अगर आईब्रोज के बीच में तिल हो तो फीमेल के लिए, अगर यहाँ पे बीचों बीच तिल हो तो काफी शुभ माना जाता है। जी हाँ, ऐसे ही व्यक्तियों का दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहता है, धन भी काफी मिलता रहता है। अगर फीमेल्स के लिप के आसपास तिल हो या लिप पे तिल हो तो ऐसे फीमेल को रोमांटिक नेचर का दिखाया जाता है। ऐसे फीमेल्स के लोग दीवाने रहते हैं। ये ज्यादा चालाक और लोगों को अपनी बातों में फंसाकर नुकसान पहुंचा सकती हैं, इनसे बचकर रहिएगा। नाक का तिल मतलब आप झगड़ालू फीमेल हैं, लेकिन नाक का तिल बताता है कि आप बेहद झगड़ालू हैं। ऐसे लोगों को कम मेहनत करके ज्यादा फायदा भी मिलता है। ऐसी फीमेल्स भाग्यशाली होती हैं। नाक की दाईं ओर का तिल वाली फीमेल्स हमेशा शांत और एकांत पसंद करती हैं। चिन पे तिल का मतलब होता है कि पैसा ही पैसा। फीमेल के लिए चिन पर तिल बताता है कि ऐसी फीमेल धनवान होती हैं, इन्हें कभी भी पैसों की कमी महसूस नहीं होती है। अगर किसी फीमेल की थाई पे या कमर का तिल है, थाई पे है या कमर पे है तो ये शुभ होता है। पैर में तिल का निशान बहुत ऊंचे पद पर पहुंच जाता है। थाई पर तिल वाली फीमेल से पुरुष काफी जल्दी आकर्षित होते हैं। नाभि पर तिल हो तो फीमेल के लिए महिलाओं की नाभि, जिसे बेली बटन कहा जाता है, नाभि या उसके आसपास अगर तिल हो तो इसे बेहद शुभ माना जाता है। ऐसी फीमेल्स को धन समृद्धि की प्राप्ति होती है। जबकि नाभि के ऊपर वाले पोर्शन अगर पेट पर तिल है तो ये शुभ नहीं माना जाता, ये इंसान के दुर्भाग्य का सूचक माना जाता है। अगर किसी फीमेल के पीठ पे तिल है तो ऐसी फीमेल रोमांटिक होती हैं। इनका तिल ये बताता है कि ऐसी फीमेल्स थोड़े ज़्यादा रोमांटिक नेचर की होती हैं। ऐसे व्यक्ति खूब कमाते भी हैं और जमकर खर्च भी करते हैं, इन्हें पैसों की कमी नहीं रहती। हाथों पर या उंगलियों में तिल हो तो फीमेल के लिए अनामिका उंगली पर तिल देखकर आप ये पता लगा सकते हैं कि कभी भी धन और यश की कमी नहीं हो सकती। अगर सबसे छोटी उंगली पर तिल हो तो ऐसे इंसान को जीवन भर यश मिलता है, लेकिन वो अशांत रहती हैं। इसके अलावा हथेली के बीच में अगर तिल हो तो इंसान भाग्यवान होता है, उसे धन की कमी महसूस नहीं होती। अगर बाजुओं पर तिल हो तो समझिए धनवान हैं आप। महिलाओं की बाहों पर तिल हो, अगर बाजुओं पर तिल हो तो ये शुभ माना जाता है। बाईं भुजा पर तिल होने से संतान और धन की प्राप्ति होती है। दाहिने हाथ का तिल महिला को धनवान बनाता है। उंगली पर तिल होने से भी धन की प्राप्ति होती है।
चलिए वक्त हो गया है आज का दूसरा महा उपाय जानने का। क्या कुंडली में गुरु ग्रह का दोष है? ऐसे में हर थर्सडे को शिवजी को बेसन के लड्डू का भोग लगाएं। लेकिन पता कैसे चलेगा कि गुरु ग्रह का दोष है? अगर आपको लिवर रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाती है, थोड़ी बहुत डायबिटीज़ की दिक्कत रहती है, आपको गैस्ट्रिक इशू बहुत ज़्यादा रहते हैं, आप ईगो के कारण किसी दूसरे की बात नहीं सुन पाते, या आपकी एडमिनिस्ट्रेशनल स्किल्स जो हैं वो वीक हैं, इसका मतलब गुरु ग्रह कमज़ोर चल रहा है। आपके तिल की और बात भी करेंगे, लेकिन क्योंकि आज कजरी तीज भी है तो आपको दिखाते हैं कैसे एक बड़ी हीरोइन आज के खास दिन तैयार हो रही हैं। इनको देखिए और आप भी सजिए।
आज हम बात कर रहे हैं अलग अलग के तीज फेस्टिवल्स पे तैयार होने की विधि के बारे में। तो कजरी तीज बहुत देश के कोनों कोनों में अलग अलग तरह से मनाते हैं, बट तैयार होने की विधि तो हम बताएंगे आपको। तो तैयार कैसा होना है, इस बार आपको तीज के लिए कैसे डिफरेंट दिखना है। तो आप नॉर्मली इस टाइम पे साड़ी पहनते हैं या लहंगा पहनते हैं। जितनी भी जो विवाहित औरतें हैं वो बहुत धूमधाम से अपने लिए तैयारियां करती हैं। हमने इनको लुक दी है, बहुत ही ब्राइट कलर्स इन्होंने पहने हैं, जो इस समय कहते हैं ना कि अगर आप अनमैरिड भी हैं तब भी you can wear bright pink colour. और इस पिंक कलर का मेन जो लुक होता है कि आपके इंडियन कॉम्प्लेक्शन को बहुत ब्राइट दिखाता है। तो अभी हमने इनके लिए जो कलर चूज किए हैं पहनने के लिए, जो नीचे है it's all pink and orange, और सिर पे जो दुपट्टा लेना है, बिकॉज पूजा के टाइम पर जब आप शाम को पूजा करते हैं, चाहे आप किसी आ, अपने जो कहते हैं ना जो आप जिसको मानते हैं, जिसकी आप पूजा करते हैं, चाहे मंदिर में या पेड़ की या आप अग्नि की पूजा करते हैं, तो उस टाइम पे जो दुपट्टा लेना है इन्होंने सिर के ऊपर, तो वो दुपट्टा भी बिल्कुल तैयार है इनका। बट हमने बिल्कुल भी ब्राइट कलर नहीं लिया, सटल कलर लिया है गोल्डन बेज कलर में। तो ओवरऑल दोनों ही कलर, और ये इसके साथ का नहीं है, आप एक ऐसा दुपट्टा भी ले सकते हैं जो कि फ्यूचर में आपको अदरवाइज भी किसी और ड्रेस के साथ काम आ जाए। तो इनके अपने ड्रेस को बिल्कुल अलग छोड़ते हुए एक्स्ट्रा दुपट्टा फॉर द पूजा पूजा के टाइम के लिए। तो अब बात कर रहे हैं इनकी ज्वेलरी के लिए। तो ज्वेलरी में हमने यहाँ पर प्ले किया है इनके बालों के साथ, जो बालों के अंदर थोड़ा सा हमने ना तो टीका लिया है ना हमने कुछ डेकोरेटिव लिया, but it's with the jewel accessory. तो कुछ डिफरेंट किया है। साथ में इन्होंने इयरिंग नहीं पहने, एक होता है ना कॉमन चीज है, इयरिंग तो हर कोई पहनता है, तो इस समय इन्होंने जो है कश्मीरी लटकन्स के साथ अपने ईयर को अडॉन किया हुआ है। लाइक कश्मीरी लटकन्स होते हैं जो नॉर्मली पीछे से आते हैं, पर इन्होंने फ्रंट से लिए हैं, तो इस वजह से बिल्कुल डिफरेंट लग रहे हैं। तो इस समय जो ओवरऑल लुक है डिफरेंट लेते हुए, अब हम बात कर रहे हैं कि मेकअप के ऊपर जो कलर्स आपने कैरी करने हैं तीज मनाते हुए। तो फेस पे जो बेस है इस समय हमने ऐसी बनाई है जो मॉर्निंग से लेकर नाइट तक बिल्कुल एज इट इज रहनी चाहिए, टिकी रहनी चाहिए, फ्रेश रहनी चाहिए। प्रॉपरली इसमें नीचे से कंसीलिंग जरूर दें। आपका जो भी जैसे थोड़ा बहुत एक्ने का अगर सपोज आपके फेस के ऊपर इरप्शन आता है या ओपन पोर्स हैं या थोड़ा पिगमेंटेशन है, तो मेक श्योर आप पहले बॉटम के ऊपर करेक्टर लेकर उसके बाद अपने बेस बना रहे हैं।
आप इस मेकअप में जब लिपस्टिक लगा रहे हैं तो मेक श्योर जो आप लिपस्टिक ले रहे हैं वो नाइन टू फाइव यानी कि long lasting transfer resist lipstick होनी चाहिए। आप जब इसको एक बार सुबह लगाते हैं तो उसके बाद रात तक आपकी लिपस्टिक एज इट इज़ टिकी रहनी चाहिए और उसके बाद I will put a little gloss to add shine. आप तीज के लिए तैयार हो रहे हैं तो बहुत लाजमी है कि जो आपके फेस पे ग्लो आना चाहिए, लुक होना चाहिए, वो बिल्कुल कहते हैं ना एक शर्मीली दुल्हन का जो लुक होता है, बिल्कुल वैसा फील आना चाहिए। तो इनके फेस के ऊपर जो हम इस समय लुक दे रहे हैं वो बिल्कुल नेचुरल ब्राइड का लुक दे रहे हैं। तो इस समय जो फेस के ऊपर कलर्स भी मैं यूज़ कर रही हूँ, पीछे पिंक यूज़ कर रही हूँ, जैसे कि जो शर्माने का रंग होता है, जब आ, किसी को आ, शर्म या हया का जो कलर फेस पे आता है तो वो जो ब्लश इफेक्ट है सेम वही ब्लश इफेक्ट इस समय हम फेस पे दे रहे हैं। It's very natural, it's very girlish. हल्का सा हाईलाइट करने के लिए टॉप जोन के ऊपर थोड़ा सा मैंने शिमरी इफेक्ट दिया है कि फेस के ऊपर थोड़ी चमक बनी रहे। साथ में ही मेक श्योर कि आप जो फेस के ऊपर हल्का सा ब्लशन कर रहे हैं उसी का टच आपका नेक या आपका जो भी एक्सपोज्ड एरिया है बॉडी का, वहाँ पे भी हल्का सा टचअप ब्रश के थ्रू आ जाए। आई मेकअप के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसके अंदर सारे जो भी आपको लगता है कि जो ड्रेस के कलर्स हैं, ब्राइट कलर्स हैं, आप वो चूज़ करें। जैसे इसमें गोल्डन है, ऑरेंज है, पिंक है, हल्का सा मेरे को इसमें सी ग्रीन कलर भी दिख रहा है। और मेक श्योर जो आपका हाईलाइटर है वो बिल्कुल नेचुरल कलर में रहना चाहिए, बिकॉज सुबह से लेकर रात तक आपको टिकाना है मेकअप। तो eye lashes are something which looks nice on on a party look. तो आज हम पूरी लुक देने वाले हैं इनको कंप्लीट, जैसे को कहते हैं फेस्टिव फील के साथ। तो जैसा कि हमने बताया कि जो आज हमने ये तीज का लुक बनाया, इट्स वेरी डिफरेंट. मेरी हैंगिंग टांगे हुए हैं और गले को भरा भरा लुक देने के लिए हमने चोटी का यूज़ किया है। तो आप इस समय ट्रेडिशनल लुक में भी हैं बट विदाउट ज्वेलरी, तो बहुत ही एक्सपेरिमेंटल लुक है। तो इस तरह से अगर इवन आपके अगर आप शादी का लहंगा है या कोई पहले का लहंगा पड़ा हुआ है, उसको आप इस तरह से साड़ी ड्रेप में लेते हुए एक एक्स्ट्रा कलर का दुपट्टा साथ में ले सकते हैं, जिसको इस समय इन्होंने स्टोल की तरह लिया हुआ है साइड्स पर, और बाद में पूजा के टाइम पर इसी को ही हम सिर पे ले लेंगे। तो बैक में फ्री दुपट्टा है। तो इस तीज पर आप डिफरेंट दिख सकते हैं कुछ एक्सपेरिमेंटल लुक्स के साथ।
चलिए अब आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या शादी में अड़चन आ रही है? जी हाँ, सही समझे आप, शादी भी जो है बृहस्पति देव कराते हैं, इसलिए थर्सडे का फास्ट रखें। शादी में अगर अड़चन आ रही है तो दूर होगी। अपने जुपिटर को हमेशा अच्छा रखें। अगर आपको लगता है कि आपके शरीर पर मौजूद तिल आपके लिए अशुभ हैं या फिर वो आपकी ब्यूटी को कम कर रहे हैं तो आप गलत सोच रही हैं। इनफैक्ट ये तिल आपकी ब्यूटी में चार चांद लगाता है। आइए देखते हैं।
महिला या पुरुष के फेस के ऊपर या बॉडी के ऊपर कई बार ऐसे कुछ चिन्ह होते हैं, तिल होते हैं, ब्यूटी स्पॉट्स होते हैं, जिसको एनहांस करके आप और खूबसूरत लग सकते हैं। अगर आपका फेस बिल्कुल प्लेन है और आप उसको असेंचुएट करना चाहते हैं तो आप अपने फेस के ऊपर जो भी आपका सबसे अट्रैक्टिव एरिया है, जैसे सपोजिंगली हो सकता है आपके लिप्स आपको ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं, या फेस का कट आपको ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, या आईज का शेप आपको, या फोरहेड है, अकॉर्डिंगली आप अपने फेस कट के हिसाब से एक तिल का स्पॉट चुन सकते हैं।
अगर आपके फेस पे तिल नहीं है तो सबसे ज़्यादा जो डिमांडेड तिल होता है वो होता है आपके लिफ्ट के, आपके जो लिप्स होते हैं उसके अपर कॉर्नर पे लेफ्ट साइड के ऊपर। अगर ये स्पॉट जो है इसको पहले हम रफ बनाते हैं, आप देख सकते हैं कि हल्का सा तिल आते ही कैसे फेस के ऊपर एक अलग सी ब्यूटी आ गई है। तो इस समय जो आप कलर देख रहे हैं बिल्कुल नेचुरल डल कलर है। अगर आप मेकअप करते हैं, मेकअप करने के बाद आप इसको और असेंचुएट कर सकते हैं थोड़ा सा कोटिंग ज़्यादा कर कर। इस समय जो मैंने यूज़ किया है this is eye liner brush में मैं यूज़ कर रही हूँ इस समय जेल लाइनर। जेल लाइनर है, बेस्ट है, वो ज़्यादा देर तक टिका रहता है। तो इस तरह से पहले जो हमने तिल बनाया दैट वाज ए डल तिल, जिसको हम नेचुरल तिल बोलते हैं। इस समय जो हमने बनाया जिसको हमने और ज़्यादा डार्क करा है, आप ये डार्क जो मैं कर रही हूँ आप अपने नेचुरल किसी तिल को भी इसी तरह से डार्क कर सकते हैं, जो कि मेकअप करने के बाद या स्पेशली कहीं पे तैयार हो रहे हैं या नाइट को नाइट पार्टी में जा रहे हैं, तो इस समय इसको हम थोड़ा सा लाइनर ब्रश के साथ असेंचुएट कर रहे हैं। नहीं है तो इंडियन लुक के अंदर जनरली आपके लिप्स के बिल्कुल सेंटर पे थोड़ी के बीच में यहाँ पर अगर आप तिल लेते हैं, बीच में यहाँ पर अगर आप तिल लेते हैं, आप अपने थोड़ी के सेंटर में बिल्कुल जैसे आप जो लिप्स का आपका सेंटर पॉइंट होता है इससे सीध लेकर जो आपका यहाँ पे चिन्ह है, चिन्ह की चिन्ह बोन जो होती है, जो एक्सटेंडेड पार्ट है, यहाँ पर सेंटर पे भी आप तिल दे सकते हैं। इसी तरह से अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आईज के कॉर्नर पे सिंगल डॉटेड तिल या इसके साथ ही ट्रायंगुलर तिल का बहुत ज़्यादा फैशन है। आप ट्रायंगुलर के साथ साथ चाहें तो रोम्बस का भी डिज़ाइन ले सकते हैं। अगर तिल आप बनाना चाहते हैं तो तिल के लिए बहुत अलग अलग तरह से आप घर पे ही, जैसे आपके पास पिन होती है, कई बार आपके पास इनविजिबल पिन होता है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इनविजिबल पिन की जो पॉइंट्स होते हैं ये भी सॉफ्ट होता है, you can use it for making a til. कई बार आपके पास अगर ब्रश नहीं है तो आप इवन जूड़ा पिन है, टूथपिक है, ये सब इंस्ट्रूमेंट्स को आप यूज़ कर सकते हैं to make a small spot of til. Itself is a beauty spot. So try different kind of beauty spots on your different parts of body and look beautiful with the new technique.
Show की शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि आप अपने शरीर के किसी भी हिस्से पर तिल से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकती हैं। नहीं नहीं, आपको इसके लिए कॉस्मेटिक सर्जरी करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घरेलू उपाय से ही तिल को हमेशा के लिए टाटा कह सकती हैं। पहला घरेलू नुस्खा सुनिए। रात को सोते समय पहले चेहरे को अच्छे से धो लीजिए और फिर इसके बाद सेब के सिरके से चेहरे पर हल्की हल्की मसाज कीजिए। इसे रात भर लगा रहने दें। सुबह उठकर चेहरे को धो लीजिए। रोजाना ऐसा करने से तिल धुंधले पड़ जाते हैं और एक दिन जड़ से खत्म हो जाते हैं।
लहसुन का पेस्ट, जी हाँ, लहसुन एक या दो कली का पेस्ट बनाइए। इसे जहां पर तिल है वहां पर रख दीजिए। इसके बाद इस पर एक छोटा सा बैंडेड टाइप कुछ चिपका दीजिए, आप टेप भी चिपका सकते हैं। रात भर रहने दीजिए। तिल हटाने का ये कारगर तरीका है। केले का छिलका, जी हाँ, केले के छिलके का एक टुकड़ा लीजिए और इसके अंदर वाला हिस्सा, जो अंदर का हिस्सा होता है, उसे तिल पर लगाकर बैंडेड लगा लीजिए। रात भर ऐसा ही रहने दीजिए। इस तरह से तिल जड़ से सूख कर निकल जाएगा। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो एक्सपर्ट की सलाह ले सकते हैं। चलिए अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या आपको बार-बार धन की हानि हो रही है? तो चने की दाल और केसर का मंदिर में दान करें। आप हल्दी भी कर सकते हैं और केसर का या फिर हल्दी का तिलक माथे पे लगाएं। जुपिटर जो है, बृहस्पति जो है, वो लार्जेस्ट प्लैनेट है, सबसे बड़ा प्लैनेट। तो आपकी जिंदगी में जो सबसे बड़ा रोल है ना, वो भी जुपिटर का ही है। अब हमारे एस्ट्रो स्पेशल का टाइम हो गया है। आज कजरी तीज है और आज आपको कजरी तीज से जुड़ी खास एस्ट्रो टिप देती हूँ। आज कजरी तीज है और आपको पता है कि इस व्रत को, इस त्योहार को मनाने से हस्बैंड वाइफ के बीच प्यार बढ़ता है, हस्बैंड की उम्र बढ़ती है। ऐसे में आप एक खास काम कर सकते हैं। आज के दिन जब आप शाम को पूजा के लिए तैयार हो तो दही से ज़रूर स्नान कीजिएगा, दही से नहाइएगा। पूरी बॉडी पर दही मलकर तीन मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। उसके बाद साफ पानी से रिंस कीजिएगा। अगर आप कुछ नहीं तो ऐसे खास फेस्टिवल्स पे जैसे करवा चौथ, कजरी तीज, हरियाली तीज या फिर शुक्रवार के शुक्रवार भी अगर आप थोड़ी सी दही से नहाएंगे तो आपका शुक्र बली होगा और जितना ज़्यादा आपका शुक्र स्ट्रांग होगा उतना ही ज़्यादा आपके हस्बैंड आपसे अट्रैक्ट होंगे। तो दही जो है ये शुक्र का प्रतीक है, पर इसको आप पूरी बॉडी पर लगाते हैं तो सिर से पैर तक आपका शुक्र स्ट्रांग होगा। फेसबुक पर प्रियंका यादव ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है। प्रियंका नौकरी पाने के उपाय जानना चाहती हैं। प्रियंका, अगर आप नौकरी पाना चाहती हैं तो अपने रिज्यूमे को एक ब्लू कलर की फाइल में रखें और मेल्स जो हैं अपने रिज्यूमे को ग्रीन कलर की फाइल में रखें। इसके अलावा जब आप इंटरव्यू देने जाएं तो घर से या तो दही चीनी या गुड़ और पानी पीकर जाइए और अपना राइट पैर पहले बाहर निकालिए। जब आप इंटरव्यू के प्रेमिसेस में घुस रहे हो तो अपना राइट पैर पहले अंदर रखिए, इससे आपके कॉन्फिडेंस में कमी नहीं होगी। और अपनी मुट्ठियों को बांध के मत रखिए, ये नर्वसनेस की निशानी है। अपने हाथों को खुला और रिलैक्स रखिए। आइए अब आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय बताते हैं। क्या बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लग रहा? जी हाँ, कंसंट्रेशन के प्लैनेट भी बृहस्पति ही हैं। आप अपनी कुछ किताबें गरीब बच्चों को दान में करें और धार्मिक पुस्तकें भी लगातार मंदिर में या किसी भी धर्म स्थान में दान करते रहें। आपका जुपिटर अच्छा अपने आप हो जाएगा।
अब कल की बात कर लेते हैं। कल मॉनसून की बात होगी। कल आपको छाते का वो कलर बताऊंगी जो बरसात के समय आपकी किस्मत बदल देगा। साथ ही बरसात में आपकी स्किन और आपके बालों का ख्याल कैसे रखना है ये भी बताया जाएगा। अभी चलती हूँ, कल मिलेंगे। Bye bye, take care.